नीट दो अजार चोबिस अंतिम प्रहार हम कर रहे हैं प्रिंसिपल्स ओफ इनेरिटेंस इन वेरियेशन यह दूसरा वीडियो है बहुत तेज रैपिड फायर का तो देखिए बैटे पॉलीजैनिक इनेरिटेंस की बात समझे तो पॉलीजैनिक इनेरिटेंस में हम यह कह रहे अलग अलग क्रोमोजों पर एक पर भी हो सकती है लेकिन मैं पर प्रिंपलिसिटी के लिए आपको बता रहा हूं यह तीनों की तीनों नौड अलीलिक जीन है इसका मतलब अलील शेयर नहीं कर रही है इनका लोकस अलग अलग है अगर यह तीनों एक ही करेक्टर को बनाएगी उतना ही Capital B बनाएगी और उतना ही Capital C बनाएगी इसी तरह से Contribution हर Recessive Aleel का भी इकोल होगा इसका मतलब यह हुआ कि जितनी जादा dominant Aleel होंगी उसमें complexion उतना जादा darker होगा उतना जादा pigment बनेगा so please try to understand यह जो है यह वाला इससे lighter होगा और अगर आप देखें तो यह वाला और light colored होगा I hope you are understanding इसको मैं कहता हूँ additive effect और यहां पर इन्वार्मेंट का असर बहुत जादा होता है और human skin color में जिसमें 3 polygene's है 1 is to 6 is to 15 is to 20 is to 15 is to 6 is to 1 यह ratio आता है और अगर आप इसका normal distribution curve बनाए तो ऐसे मैंने बनाया बेटे 1 this would be 6 and this would be 15 and this would be better 20 और अगर मैं इनके mid points को जोड़ दू तो bell shaped curve आएगा the normal distribution curve is bell shaped इतने सारे characters आपको मैंने बता दिया environment का influence मत भूलिएगा additive effect मत भूलिएगा non-allelic genes है बहुत सारी genes एक ही phenotype को असर कर रही है और नॉर्मल distribution curve क्या है बैटे bell shaped है इसे आप polygenic inheritance कहते हैं एक और चीज़ बने ध्यान से देखें बैटे मान लीजिए capital A convert हुआ इसमें B में सो यह substrate है यह product में convert हुआ यह product अलग-अलग तरीके से C और D में convert हुआ अलग-अलग enzyme इसमें involved हुए और D convert हुआ बैटे E और F में तो हम यह कह रहे हैं कि यहाँ पर C E और F इस metabolic pathway के end product है बहुत simple metabolic pathway है जिसमें interdependent chemical reactions आपको दिखाई दे रहे हैं किसी का product किसी का substrate वन रहा है हर एक step fertilize होगा एक enzyme से तो यहाँ E1 है यहाँ E2 यहाँ E3 यहाँ E4 और यहाँ E5 हम यह कह रहे हैं कि यह skin color के लिए pigment है यह hair color के लिए pigment है and let us say यह eye color के लिए pigment है just just एक hypothetical हमने बात करी this E1 will be the expression of G1 यह बैटे G2 gene का expression है यह G3 का है यह G4 का expression है और यह G5 का expression है आप जानते हैं कि साधरन भाशा में gene जो है वेटे उसका expression एक protein होता है and almost all enzymes are protein अब मुझे एक बात बताईए कि अगर G4 खराब हो गई तो क्या यह बात सही है कि E4 वेटे खराब हो होगा तो अगर जीवन खराब हो गई तो आप यह जानते हैं कि तीनों फीनो टाइक पर असर आएगा अपकी बार पीछली बार पॉली जैनिक था जिसमें अलग अलग नौन अलिलिक जीन सेम करेक्टर को कंट्रोल कर रही थी यहां पर मैं कह रहा हूं एक जीन उसके मल्टीपल फीनो टिपी का सर्थ है इसको हम कहते हैं बेटे प्लियो ट्रॉपी और प्लियो ट्रॉपी की फिजिकल बेसिस आप से पूचेंगे आपकी एंसी आटी की लाइन आपको दिखा जा सकता है I hope this is now absolutely clear polygenic ट्रेट भी आपको समझ में आ गया प्लियो ट्रॉपी भी आपको समझ में आ गया आगे चलते हैं इस वाले चैप्टर में देखें वाय क्रोमोजोम इस दी मेल डिटर्मिनिंग फेक्टर ध्यान से सुन लीजिए अगर किसी जीनो टाइप में वाय क् अगर क्रोमोजोम नहीं दिखाई दे रहा है तब वो फीमेल है टर्नर सिंड्रोम इसलिए फीमेल है अगर वाय क्रोमोजोम है इसम आपने बहुत अच्छे से किया हुआ है मैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बस आपके सामने दुबारा से रिवाइस कर रहा हूं पिडिगरी के ऊपर मैंने आपके साथ बहुत सारे वीडियो को शेयर किया है उमीद है आपने समझ लिया होगा बेंडेलियन इनेheritance जी है जो फॉलों हो रही है तो उसमें गडबड की वज़े से जुझी बात कर रहा हूं एक जूंस के दोhी अलीय से जहां से समझ के सार्डूर मं एक जीन कंट्रोल कर रही है एक ट्रेट को और उसमें उसकी दो ही अलील से और एक कंप्लीटली डॉमिनेंट है दूसरे के ऊपर और इसके अलाबा सेग्रीगेशन और रेंडम फर्टिलाइजेशन होता है इस तरह के जो ट्रेट से जो कि अपने आपको एक्सप्रेस कर रहे है पेडिगरी अनालिसिस में उसे आप मेंडेलियन ट्रेट कहते हैं यहां पर यह जो जीन है अगर आटोजोम पर लोकेटिड है तब आप इसे आटोजोम लिंग्ड कहेंगे और अगर यह सेक्स क्रोमोजोम पर लिंग्ड है तो इसे आप सेक्स लिंड कहेंगे क्योंकि सेक्स इनके लिए जीन थरेपी ट्राइ की जा सकती है दिमाग लगाई है मैंने आप से कहा कि एक डॉमिनेट अलील काफी है अगर बार लीजे कोई आटोजूमर रिसेसिव कंडिशन है तो अगर आपने एक डॉमिनेट अलील नॉर्मल कॉपी ऑफ ऑफ जीन पहुचा दी है तो वह क इससे क्या फाइदा अगर आपने एक नॉर्मल कॉपी ऑफ अलील भी पहुचा दी तो वह काफी है फीनो टाइप प्रड्यूस करने के लिए एक और क्वेस्चन जो आप से पूछा जा सकता है एक और चीज बड़े ध्यान से समझेंगा बेटे अगर चेंज इन क्रोमोजोम नंबर है तो अगर चेंज इन क्रोमोजोम नंबर इस नॉर्ट अन एग्जेक्ट मल्टीपल ओवेस्ट नंबर एन तब आप उसे एन्यूप्लाइडी कहते हैं तो द्यान से समझेंगा मैं एक बार तेजी से लिग देता हूँ मैंने ये कहा कि मान लीजे क्रोमोजोम डिसॉ कि मुल्टीपल औफ स W Ci फो एन्न का एग्जेक्ट मल्टीपलं नहीं है आप जानते है हमारे में एड़ी को सांटे व क्रोमोजोंजोंगे उसे आप क्या कहते हैं लाइन फेल्ट यह उन इस प्लाल याोटो ऋंगे ऑर liILY всего क्ट्रोस हैं और इकजेंग लाघ currents इन गरोइज ह 44 autosome से XO total number of chromosomes कितना है 45 it is again not a multiple of 23 इस वाली condition को हम कहते है एन्यूप्लाइडी इस condition को हम कहते है एन्यूप्लाइडी और एन्यूप्लाइडी की वज़े होती है non-disjunction नौन-disjunction का मतलब है failure of the chromosomes to separate किस टाइम पर separate at the time of segregation याद कीजिए मैंने आपको बताया था so meiosis 1 meiosis 2 में भी यह segregation failure यह non-disjunction हो सकता है जिसकी वज़े से एन्यूप्लाइडी प्रड्यूस हो सकती है और यह एन्यूप्लाइडी में chromosome number change हो जाएगा और अगर autosomal on you and you ploy d आपकी ncrt में दीवी है तो वो down syndrome है down syndrome में 21 chromosome की तीन copies होती है total number of chromosome again 47 है और प्लीज रिमेंबर बार-बार में लाइन फेल्टर और टनर्फिस इंड्रोम की बात कर रहा हूं that is again because of non-disjunction event वह भी पेटे क्या है एन्यूप्लाइडी है but that involves the sex chromosome उमीद है यह बहुत सारे questions आपको समझ में आ गया होंगे चलते चलते एक दो disorder है इसमें abnormal hemoglobin बनता है शायद मैं गलत बोल गया इसको ठीक करिए फिर समझ ये sickle cell anemia एक qualitative disorder है इसमें abnormal hemoglobin बनता है थेले सीमिया quantitative disorder है इसमें कम hemoglobin बनता है जितनी जादा अलीन्स involved होंगी जितनी जादा genes involved होंगी उतना जादा खतरनाक बैटे क्या होगा expression होगा थेले सीमिया में एक और चीज बड़े ध्यान से समझ लीजेगा फिनाइल किटो नूरिया inborn error of metabolism है inborn error of metabolism उसको कहते हैं जो बर्ट से होते हैं और बर्ट से error of metabolism का मतलब यह है कि उसमें metabolic block है और metabolic steps को control करते हैं एंजाइन और अगर कोई enzyme गायब है तो metabolic block लग जाएगा फिनाइल किटो नूरिया में फिनाइल एलेनीन hydroxylase absent है और इस वज़े से फिनाइल एलेनीन convert नहीं होता टाइरोसीन में और इसकी वज़े से फिनाइल एलेनीन इंट्रस्टिंग चीज है कि फिनाइल एलेनीन एक essential amino acid है तो अगर आप इसका treatment ढूंड रहे हैं तो बड़ा असान काम है डाइट में फिनाइल एलेनीन देना कम कर दीजिए this can be taken care of इससे पहले भी मैं आपसे कई बार बात कर चुका हूँ फिर बता रहा हूँ sex link recessive disorder common होते हैं मेल्स में मेल्स sex chromosome के लिए हैमीजाइगस होता है x और y को हिट्रोजाइगस नहीं कहते हैं हैमीजाइगस कहते हैं x का counterpart नहीं है y और इसी लिए sex link males carrier नहीं होते female carrier हो सकती है female का किसी x link recessive condition से affected होना काफी rare है हम इस बारे में बात कर चुके हैं अगर वह affected होगी तो इसका father भी affected होगा और mother कम से कम mother कम से कम क्या होनी चाहिए बिटे carrier होनी चाहिए तो अभी मैंने आपके सामने बहुत तेजी से बहुत सारे questions आपको कराएं यह सारी चीजे आपसे इस particular chapter में पूछी जा सकती है telegram को follow करते रहिए वहाँ पर मैं बहुत सारे questions आपसे इस chapter के और पूछने जा रहा हूँ और बहुत जल्दी बेटे molecular basis of inheritance में कई videos आपके साथ करेंगे इसी तरह के rapid fire so keep please keep watching best of luck thank you so much